Which of the following figures represent uniform motion of a moving object correctly? इस क्वेश्चन में हमें फोर distance time graph दिए गए हैं और हमें आइडेंटिफाई करना है इन फोर ग्राफ में से कौन सा distance time graph uniform motion को रिप्रेजेंट करता है। सो फॉर दिस हमें पहले पता होना चाहिए कि uniform motion क्या होता है और non-uniform motion क्या होता है। पहले हम uniform motion समझते हैं। Uniform motion means a body covers equal distance, equal distance in equal interval of time. इसका मतलब है बेटा वन सेकेंड में सपोज एक बॉडी है, बॉडी कुछ भी हो सकती है, it could be cycle, it could be a car, कोई भी चीज हो सकती है। सपोज एक साइकिल है जो वन सेकेंड में टू मीटर डिस्टेंस कवर कर रही है। अब दो सेकेंड में उसने total distance four metre cover कर लिया और थर्ड सेकेंड में सपोज उसने total distance six metre cover कर लिया, फोर्थ सेकेंड में सपोज एट मीटर कवर कर लिया। अब हर सेकेंड में बेटा कितना डिस्टेंस कवर हो रहा है, एक्स्ट्रा इंक्रीज हो रहा है, हर सेकेंड में टू मीटर का डिस्टेंस कवर हो रहा है। देखो बेटा फर्स्ट से सेकंड सेकंड में टू मीटर, थर्ड सेकंड में भी टू मीटर, फोर से सिक्स हुआ, देन सिक्स से एट हुआ, फोर्थ सेकंड में भी टू मीटर। यानी कि जो डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है ना वो इक्वल अमाउंट से इंक्रीज हो रहा है in every second in equal interval of time. तो जो when body cover equal distance in equal interval of time, तो इस तरह के मोशन को हम uniform motion कहते हैं। फाइन। अब नेक्स्ट non-uniform motion क्या होता है, ये ध्यान से समझना बच्चे। Non-uniform motion में क्या होगा, जैसे फर्स्ट सेकंड में टू मीटर डिस्टेंस कवर किया साइकिल ने, सेकंड सेकंड में मान लो टोटल डिस्टेंस कितना कवर कर लिया, एट मीटर। देखो फर्स्ट सेकंड में तो टू मीटर किया था, सेकंड सेकंड में टोटल डिस्टेंस एट मीटर हो गया, कितना बढ़ के एट मीटर हुआ, सिक्स मीटर। यानी कि सेकंड सेकंड में दूसरे सेकंड में सिक्स मीटर के बराबर डिस्टेंस कवर हुआ। अब आगे देखिए, मान लो थर्ड सेकंड में फिफ्टीन मीटर कवर करा सपोज, तो कितना बढ़ गया थर्ड सेकंड में, कितना डिस्टेंस कवर किया, सेवन मीटर, मतलब टोटल डिस्टेंस फिफ्टीन मीटर हो गया, लेकिन तीसरे सेकंड में के इंटरवल पे उन्होंने सेवन मीटर डिस्टेंस कवर किया सेकंड ने। अब मान लो फोर सेकंड में twenty one metre, total distance twenty one metre कर लिया, तो ये बेटा फोर सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर हुआ, अगेन सिक्स मीटर। अब हर एक में बेटा अनइक्वल डिस्टेंस है, इधर सिक्स मीटर, इधर सेवन मीटर, इधर सिक्स मीटर, और फर्स्ट सेकंड में टू मीटर भी था। तो देखो अनइक्वल डिस्टेंस है ना, और in equal interval of time, तो ऐसे मोशन को हम non-uniform motion कहते हैं।
ओके, अब हम इसमें से आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा ग्राफ uniform motion को रिप्रेजेंट करता है। तो पहले हम फर्स्ट यानी कि ए वाले डिस्टेंस टाइम ग्राफ को कंसीडर करते हैं। मान लो यहाँ मैं सेकंड मार्क कर देता हूँ, यहाँ पर इक्वल डिस्टेंस पे आप पॉइंट मार्क कर दो टाइम, टाइम वाली एक्सिस में, और ये फ-, वन सेकंड हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया। अब इसको ग्राफ में देखें तो देखो बेटा फर्स्ट सेकंड में अगर हम ऐसे ले जाए तो ये इतना डिस्टेंस कवर होगा। सपोज मैं यही मान के चलता हूं कि टू मीटर है, ठीक है। सेकंड सेकंड में भी क्या टू मीटर ही डिस्टेंस कवर होगा? जितना ये कवर हुआ है इतना ही इंटरसेप्ट यहां पर भी बनेगा। Let's see, देखते हैं बेटा। यस देखो ऑलमोस्ट इक्वल है ये, तो यहां पर हमारा फोर मीटर हो जाएगा। ओके, अब थर्ड सेकंड में देखो कितना आ रहा है इसी dist-, same distance time graph में। अगर थर्ड सेकंड में देखें डिस्टेंस वाली एक्सिस में तो देखो बेटा यहाँ सब जगह बराबर डिस्टेंस कवर हो रहा है, टू मीटर और ये सिक्स मीटर। तो ये जो ग्राफ बना हमारा कौन सा बना हुआ बेटा? स्ट्रेट लाइन ग्राफ। और straight line graph always represent uniform motion. और इसमें आप देखो इक्वल डिस्टेंस कवर हो रहा है in equal, equal interval of time में, तो ये uniform motion का ग्राफ होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हमारा ऑप्शन ए होगा, लेकिन हम बाकी ऑप्शन को भी एक बार चेक करेंगे कि ये uniform motion का ग्राफ क्यों नहीं है, ये भी हमें पता होना चाहिए। तो अगेन यहाँ पर मैं कुछ टाइम मार्क कर लेता हूँ, one second, second, two second, third second और फोर्थ सेकेंड, और यहाँ पर जीरो है। अब देखो बेटा फर्स्ट सेकेंड में कितना डिस्टेंस कवर हुआ, और इधर देखो इतना पोर्शन हुआ। यहाँ से अगर मैं इसको कुछ नेम दे दूं, ये मान लो वन पॉइंट एट मीटर मान लेते हैं, टू मीटर से थोड़ा सा कम है ये। अब सेकंड सेकंड में देखो बेटा कितना कवर हुआ, सेकंड सेकंड में क्या बराबर हुआ? नहीं, थोड़ा कम हुआ है। देखो इससे as compare to first second distance थोड़ा सा कम इंक्रीज हुआ है। मान लो ये टू पॉइंट नाइन मीटर यानी कि वन पॉइंट वन मीटर इंक्रीज हुआ। वो पहले वन पॉइंट एट था, अब वन पॉइंट वन मीटर हो गया। अब मान लो अब थर्ड सेकंड में देखो, यहां पर देखो बेटा, अब जो ये डिस्टेंस और इस डिस्टेंस को कंपेयर करो, जो ये वाले पोर्शन है और ये वाले पोर्शन को, ये पोर्शन थोड़ा बड़ा लग रहा है आपको दिखने में भी, यस सर। तो यानी कि अब थर्ड सेकंड में थोड़ा ज्यादा डिस्टेंस कवर हुआ और बढ़ के मान लो ये, अ, समथिंग सिक्स मीटर के बराबर हो गया सपोज, तो कितना इंक्रीज हुआ? थ्री पॉइंट वन मीटर इंक्रीज हुआ। तो इसे अनइक्वल डिस्टेंस आ रहा है in equal interval of time. तो जो ये ग्राफ होगा ना कर्व लाइन, ये non-uniform motion को रिप्रेजेंट करेगा। ओके, ऐसे ही आप इसमें भी चेक कर लोगे। देखो बेटा यहाँ पर वन सेकेंड, टू सेकेंड, थ्री और फोर ले लिया।
मैं ऊपर मार्क कर लेता हूँ फोर। अब देखो बच्चे, इधर यहाँ से यहाँ तक कितना डिस्टेंस कवर हुआ, से फोर मीटर के बराबर। अब सेकंड सेकंड में कम, देखो कितना कवर हुआ, इंक्रीज हुआ लेकिन थोड़ा कम इंक्रीज हुआ, ऑलमोस्ट हाफ है। देखो इस, इसका इतना डिस्टेंस देखो और ये डिस्टेंस देखो, ऑलमोस्ट हाफ है। मान लो सिक्स मीटर मान लेते हैं हम यहाँ तक टोटल डिस्टेंस, तो इंक्रीज कितना हुआ टू मीटर और फोर मीटर ये था, तो टोटल सिक्स मीटर हो गया। तो फर्स्ट सेकंड में फोर मीटर इंक्रीज हुआ डिस्टेंस, सेकंड सेकंड में सेकंड ने टू मीटर डिस्टेंस कवर किया। अब थर्ड सेकंड में देखो बेटा और कम हो गया, देखो डिस्टेंस कम होता जा रहा है ना, यस सर। तो यानी कि unequal distance in equal interval of time, again ये non-uniform motion है, ठीक है, non-uniform motion. अब लास्ट वाला ग्राफ देखो बेटा, इधर भी मैं मार्क कर लेता हूँ one second, two second, three second और फोर सेकेंड। अब इसमें फर्स्ट सेकंड, और ये मान लो ये जो लाइन है सिक्स मीटर पे बनी हुई है सपोज, तो फर्स्ट सेकंड में कितना डिस्टेंस है सिक्स मीटर, सेकंड सेकंड में भी सिक्स मीटर, यानी कोई डिस्टेंस बढ़ ही नहीं रहा। सपोज साइकिल इस सिक्स मीटर आपसे दूर खड़ी है तो उसने उतना डिस्टेंस कवर करके वो स्टॉप हो गई, यानी कि जो साइकिल है इस बार बॉडी या cycle is at rest, so there is no motion. जब मोशन ही नहीं है बेटा तो हम uniform motion और non-uniform motion कह ही नहीं सकते उसका। जब मोशन ही नहीं होगा तो ना uniform motion होगा ना non-uniform motion होगा। Actually here body is at rest. तो फाइनली non-uniform motion किसमें आया हमारा बेटा, ऑप्शन ए में। सो, इस क्वेश्चन का आंसर है हमारा ऑप्शन ए।